Hello and welcome friends, SQL server सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो है SQL server की। कुछ बताने से पहले आपको ये सूचित करना चाहता हूं कि टैली की जो लाइव क्लास है वो कल शाम 7 बजे से होगी रेगुलर। तो जो भी स्टूडेंट टैली सीखना चाहते हैं वो सीधा जुड़ सकते हैं हमारे साथ और टैली की लाइव क्लास वहां से कर सकते हैं। देखिए प्रैक्टिकल बेस्ड पूरा लेकर के बताऊंगा और क्वेश्चन कैसे आते हैं ये भी बताऊंगा, सारी चीजें बताई जाएंगी उसमें। तो डेली 7 बजे से जुड़ने के लिए केवल चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है और 7 बजे से हमारे साथ लाइव जुड़ जाना है, ठीक है। जो भी सवाल है आपके सारे सवालों के जवाब दूंगा, ठीक है। तो देखिए database मैंने पहले से बहुत सारे बनाए हुए हैं। देखिए एक कैल्क नाम से database है, क्रिएटिव नाम से है, माईडीबी नाम से है, स्कूल डी नाम से है, स्कूल database नाम से है। लेकिन एक नया database बनाने के लिए आपको यहाँ पे जाना होगा, क्लिक करना होगा और यहाँ database का नाम देना होगा, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए आप कोई भी database बना रहे हो, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे कर देता हूँ शॉप database, शॉप डी कर देते हैं, शॉप डी, ठीक है। तो यहाँ से जाकर के और ओके कर दीजिएगा तो ये database तैयार हो जाएगा, शॉप डी, देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मैंने स्कूल डी नाम से बनाया, मैं स्कूल डी का ही यूज करूंगा। यहाँ पर जाऊंगा और अब हमें यहाँ से टेबल्स बनानी है। तो देखिए टेबल आप क्वेरी के थ्रू भी बना सकते हैं। MySQL में कहानी अलग थी लेकिन यहाँ पर थोड़ी कहानी अलग है, ठीक है। डबल क्लिक करिएगा, यहाँ पर आपको टेबल नजर आएगा, यहाँ पे जाइए, ठीक है। क्योंकि वहां पे कमांड लाइन आर्गुमेंट पे हम लोग काम कर रहे थे तो कमांड लाइन पे तो थोड़ी सी दिक्कत रहेगी ही, ठीक है। जब आप वर्क बेंच पे काम करेंगे तो इसी तरह का सिनेरियो वहां पर भी देखने को मिलेगा। तो यहां पर जाकर के एडिट टॉप 200 रोज पे क्लिक करिएगा और जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह का सिनेरियो आपको दिखने लगेगा, ठीक है। अब इसमें यहाँ पर देख सकते हैं एक टेबल बनी हुई है पहले से स्कूल टी नाम से। अगर आप नई टेबल बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर जाकर के और न्यू पे क्लिक करिएगा और फिर टेबल पे जाइएगा तो नई टेबल बन जाएगी, ठीक है। चलिए नई टेबल ही हम बनाते हैं। यहाँ पे चलते हैं, क्लिक करते हैं। अब ये कॉलम का नाम देना है तो यहाँ पे सबसे पहले मैं दे देता हूँ और रोल नंबर ये लिख दिया, रोल अंडरस्कोर लगा के लिखिएगा, गैप मत दीजिएगा। और डेटा टाइप क्या रखेंगे, nchar, nchar data type रखेंगे। फिर यहाँ नेम ऑफ स्टूडेंट करेंगे, name underscore of underscore students, तो नेम ऑफ स्टूडेंट्स हो गया और नेम ऑफ स्टूडेंट्स भी nchar data type होगा। अलाउ नल, नल हम अलाउ करना चाहते हैं या नहीं ये देख लीजिएगा, ठीक है। रोल नंबर को प्राइमरी की बनाना है। देखिए प्राइमरी की बनाना बड़ा आसान है, यहाँ पर राइट क्लिक कीजिए और ये सेट प्राइमरी की दिया हुआ है, बस प्राइमरी की बना दीजिए, हो गया काम, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर अगला, अब पहला सब्जेक्ट आएगा, जैसे मान लीजिए हमने कर दिया कंप्यूटर, ठीक है। ये तो कंप्यूटर में मार्क्स आएंगे तो मार्क्स आएंगे तो यहाँ पे न्यूमेरिक रखेंगे, ठीक है ना, और या फिर इंटीजर रख सकते हैं, हिंदी इंग्लिश जो भी है डेटा वो यहाँ पे हमको देना है। यहाँ पे फिर न्यूमेरिक ही रखेंगे हम, तो ये न्यूमेरिक कर दिया। तो इस तरीके से आप डिसाइड कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये हमने बना लिया है और अब इसको क्लोज कर देते हैं, यहाँ से येस कर देते हैं सेव करके। ये टेबल 1 के नाम से सेव हो रहा है लेकिन हम यहाँ पे कर देते हैं स्कूल डेटा के नाम से सेव करते हैं, स्कूल डेटा, ठीक है। तो ये सेव कर दिया हमने। तो जब सेव करेंगे तो टेबल पे डबल क्लिक करेंगे ना तो ये स्कूल डेटा दिखेगा यहाँ पे। ये देखिए अभी नहीं दिख रहा है, यहाँ से रिफ्रेश कर लेते हैं हम, तो ये देखिए ये स्कूल डेटा दिखने लगेगा, ठीक है। और अब इसमें वैल्यूज फिल करने के लिए हमें यहाँ पे जाना होगा। अब देखिए रोल नंबर को प्राइमरी की बनाया था ना, तो प्राइमरी की का क्या महत्व है, यहाँ पे 1 किया और यहाँ पे नेम ऑफ स्टूडेंट, तो यहाँ पे लिख दिया राम, और यहाँ कंप्यूटर के मार्क्स आएंगे और यहाँ पर हिंदी के मार्क्स आ गए। अब यहाँ पे रोल नंबर 2, ठीक है, यहाँ पे लिखा शुभम दूसरा नाम, और यहाँ पे 77, 55। तो ये देखिए ये इस तरीके से हमने कर दिया है। और यहाँ पे एक चीज ध्यान देने वाली है आपके कि यहाँ पर जो भी नाम लिखे गए हैं ना, वो जरा ध्यान से देखिए, इसमें जो है ये 2 दिया गया है। अब क्या हम 1 को रिवाइज कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि ये प्राइमरी की है। अगर हम यहाँ 1 को रिवाइज करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर ये एरर जनरेट करेगा। देखिए यहाँ पर अभी तक तो रिवाइज हो रहा है, लेकिन यहाँ पे जैसे ही आएंगे ना, नो रो वाज अपडेटेड, ये आपको एरर आएगा, वायलेशन का एरर आएगा, क्योंकि आपने इसे प्राइमरी की बनाया हुआ है, तो इसीलिए ये वायलेशन का एरर देगा, ठीक है। तो I hope कि आपको बात समझ में आई होगी कि प्राइमरी की किस तरीके से यूजफुल है, ना सिर्फ MySQL में, ना सिर्फ Microsoft एक्सेस में, बल्कि SQL server में भी, ठीक है ना। ओके।